hello doston और welcome to our YouTube channel Gopal Sharma show. इस video mein doston हम बात करने वाले हैं रेगुलर कॉलेज के और Ncweb के फर्स्ट सेमेस्टर के बारे में। इनके दोस्तों जो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, इनके जो Examination Form है, Exam Form है, इसको रिलीज़ कर दिए गए हैं। किस तरह से आपको अपने Examination Form को फिल करना है, इसके अलावा क्या क्या यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपको मन में रखने हैं, ध्यान में रखने हैं, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस video में मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पे दोस्तों नोटिस को देखने के लिए आपको आ जाना exam dot D U dot A C dot in. यहाँ पे आने के बाद नोटिफिकेशन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्जामिनेशन नोटिफिकेशन में पहला ही लिंक आपको दिया गया है आपके Examination Form के रिगार्डिंग। यहाँ पे आप देख सकते हैं और डाउनलोड करके इसे ओपन कर लिया गया है। यहाँ ऊपर कोने में आप देख सकते हैं दोस्तों आपको जो डेट है, आज की डेट के आज की डेट के ये जो नोटिस को रिलीज़ किया गया है। और यहाँ पे आपको बताया गया है कि जो रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट हैं और Ncweb के स्टूडेंट हैं, इनके जो Examination Form है दोस्तों इसको रिलीज़ कर दिए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिन्होंने N E P U G C F के तहत अपने एडमिशन लिए थे, यहाँ पे आप देख सकते हैं। नीचे दोस्तों यहाँ पे आपको ये इन्फॉर्मेशन दी गई है कि आपके Examination Form की भरने की जो लास्ट डेट है दोस्तों ये 18 फरवरी 2023 यहाँ पे आपको दी गई है। 18 फरवरी 2023 से पहले आपको अपने Examination Form को फिल कर लेने हैं। यहाँ पे दोस्तों जितने भी न्यू स्टूडेंट हैं उनको एडवाइस यही दूंगा कि कम से कम एक दो या ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिन के बाद ही आप अपने Examination Form को फिल करें। यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं बोल्ड करके यहाँ पे दिया गया है, ये जो लिंक दिया गया है दोस्तों इसी लिंक के ऊपर आपको अपने जो Examination Form है इसको फिल करना है, रजिस्ट्रेशन करना है। लिंक के दोस्त, दोस्तों नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको पूरा प्रोसेस बताया गया है कि किस तरह से आपको रजिस्ट्रेशन करना है, किस तरह से आपको अपने पासवर्ड क्रिएट करने को बताया गया है। सबसे पहले दोस्तों जब आप इसकी ऑफिशियल साइट पे जाएंगे, जाने के बाद आपको अपने न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना सेलेक्ट जो है प्रोग्राम को सेलेक्ट करना है, जो आपका नेम होगा आपके आईडी कार्ड पे या आपने जो टेंथ या ट्वेल्थ के नाम पे जो आपका नाम रजिस्टर है उसको फिल करना है। इसके बाद एनरोलमेंट नंबर को फिल करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कैप्चा दिया रहेगा उसको फिल करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। सबमिट कर देने के बाद आपके मोबाइल पे ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आएगा, उसको फिल करना है और यहाँ पे आपको अपने पासवर्ड क्रिएट करने हैं। अब यहाँ पे दोस्तों नोटिस में आपको यही बताया गया है कि आपको यहाँ पे आपको एडवाइस दी जा रही है कि आप जो भी अपने Examination Form को फिल करेंगे उसका प्रिंट आउट करके आप चाहे तो रख सकते हैं, अदरवाइज़ आपका डिसीज़न है या फ़ोन में आप अपने उसे सेव करके रख सकते हैं। अब नीचे दोस्तों यहाँ पर आपको यही बताया गया है कि नीचे जो SOL के स्टूडेंट हैं वो भी यहाँ पे ध्यान से सुन लें कि जो SOL के फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं इनको अभी कोई भी Examination Form फिल ही नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों जब आपने एडमिशन लिया था तभी आपने पूरे फर्स्ट ईयर के अपने सब्जेक्ट चूज़ कर लिए थे और अपनी पेमेंट भी कर दी थी। तो यहाँ पे इसके लिए आपको कोई भी Examination Form फिल नहीं करना है। यहाँ पे जो SOL के जो रेगुलर के स्टूडेंट हैं और Ncweb के स्टूडेंट हैं केवल उन्हीं को अपने Examination Form को फिल करना है।
चलिए दोस्तों जानते हैं किस तरह से आपको अप्लाई करना है, किस तरह से Examination Form को फिल करना है। यहाँ पे दोस्तों जो आपको ऊपर साइट के जो लिंक दी गई थी इसको चाहे तो आप कॉपी कर सकते हैं या फिर यहाँ पे आप किसी भी गूगल में या क्रोम ब्राउज़र में यहाँ पे आप सर्च बार में केवल एस एल सी केवल लिख के आप अपने जो Examination Form है इसका जो लिंक है वो यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं गूगल क्रोम में या किसी में ओपन करके एस एल सी लिखेंगे तो नीचे यहाँ पे आपके जो भी पहला लिंक आएगा इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं एनरोलमेंट नंबर मांगा जा रहा है और यहाँ पे आपसे पासवर्ड मांगा जा रहा है। ये दोनों बिल्कुल भी आपको फिल नहीं करना है। यहाँ पे आपको न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, चाहे तो आप इसे पढ़ सकते हैं, अदरवाइज़ इतना कोई इसका इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे नीचे देख सकते हैं आपको अपने प्रोग्राम को सेलेक्ट करना है कि आपका प्रोग्राम कौन सा है। अपने प्रोग्राम को सेलेक्ट करते वक्त दोस्तों आपको काफ़ी यहाँ पे जो कोड दिए गए हैं, जो भी आपका कोर्स है उसको केयरफुल तरीके से फिल करना है। अब यहाँ पे दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं मैं बी कॉम सर्च कर रहा हूँ, यहाँ पे अभी सर्च नहीं हो रहा दोस्तों, नो रिजल्ट फ़ोन बता रहा है। एक बार यहाँ पे बी ए ऑनर्स का करके चेक कर लेते हैं कि बी ए का जो है यहाँ पे सर्च हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों अगर आप बी ए भी सर्च करते हैं तो यहाँ पे सर्च नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक काम करना होगा कि यहाँ पे आपका जो भी कोर्स है उसके आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं जितने भी स्टूडेंट न्यू एन ई पी के अंतर्गत आपने एडमिशन लिया तो यहाँ पे जो कोड है वो बाईस से शुरू हो रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही आप अपने यहाँ पे सर्च बार पे बाईस को टाइप करेंगे, बाईस यहाँ पे फिल करेंगे तो यहाँ पे कई सारे कोर्सेज़ का जो है वो यहाँ पे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें से दोस्तों आपका बैचलर ऑफ कॉमर्स है, बैचलर ऑफ यहाँ पे कॉमर्स ऑनर्स कोर्स है, यहाँ पे बीए ऑनर्स है, बैचलर ऑफ आर्ट्स है, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दी गई हैं। तो यहाँ पे अपने प्रोग्राम को सेलेक्ट करते वक्त काफ़ी केयरफुल तरीके, काफ़ी केयरफुल रहिएगा। यहाँ पे अगर आप गलत सब्जेक्ट भर देते हैं तो उसके बाद आप ही आपको यहाँ पे फिर प्रॉब्लम होगी। ये देख सकते हैं यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस का भी यहाँ पे दिया गया। तो यहाँ पे आपका जो भी कोर्स होगा उसको सेलेक्ट कर लेना है। नीचे यहाँ पे आपको नेम फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एनरोलमेंट नंबर, इसको केवल यही सेलेक्ट करना है। इसके अलावा एग्जामिनेशन रोल नंबर अभी आपको प्रोवाइड नहीं किया गया है। जो ये एनरोलमेंट नंबर है दोस्तों ये आपको अपने कॉलेज के थ्रू जो आपके प्रोफेसर होंगे उनसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको कैप्चा फिल करना और सबमिट वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको ओटीपी आएगा। ओटीपी आने के बाद दोस्तों आपको अपना पासवर्ड क्रिएट करना और फिर यहाँ से आपको लॉगिन करके आप अपने सब्जेक्ट को जो भी आपका Examination Form है उसको यहाँ पे फिल कर सकते हैं। फिर दोस्तों यहाँ पे आपको बता रहा हूँ एसोल के जितने भी फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनको अपने Examination Form को फिल नहीं करना है, उनका ऑलरेडी फिल हो चुका है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन आपके इस Examination Form के रिगार्डिंग। इस video mein doston बस इतना ही। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।